हेलो जी, स्वागत है आपका new Neha boutique पर। तो आज हम फिर से लेके आए हैं गला डिज़ाइन लेस के साथ। तो ये हमने पेस्टिंग पेपर लिए है, इसकी लंबाई हमने रखी है नौ इंच। तो ऊपर से हाफ़ इंच पे हम निशान लगा लेंगे। अब लंबाई में हम तीन इंच में निशान लगाएँगे। दोनों निशान को आपस में वी शेप में मिलाकर कटिंग कर दें। देखिए यहाँ पे हमने ये वी शेप देनी है, तो इसको इस तरह से मिला के कटिंग कर ले और पौन इंच पे बाहर की साइड भी निशान लगा लें। जैसे कि हमने निशान लगाया उसी निशान पे हम पेस्टिंग पेपर को कटिंग कर लेंगे। अब हम गला कटिंग करेंगे। गला कटिंग करने के लिए ये हमने पेस्टिंग पेपर का टुकड़ा लिया है, इसको हम बीच से फोल्ड कर लेंगे और ऊपर से जितनी भी एक्स्ट्रा कान है उसको निशान लगाकर सीधा कर लेंगे। गला बनाने के लिए चौड़ाई हमने तीन इंच रखी है और लंबाई हम साढ़े चार इंच रखेंगे। इस निशान को भी सीधा कर लेंगे और जो साइड में तीन इंच की चौड़ाई का निशान लगाया है उन दोनों निशानों को आपस में मिला के सेप पट्टी की सहायता से गोलाई बना लें और गले की कटिंग कर लें। अब पौन इंच पे बाहर की साइड भी निशान बनाएँगे। और गले को कटिंग करेंगे। अब इसी गले को हम कुर्ती की फ्रंट पार्ट पे रखेंगे और यहाँ पे लगा लेंगे निशान।
निशान लगाने के बाद यहाँ पे हम कपड़े को कटिंग कर लेंगे। कपड़े को कटिंग हम करेंगे, एक एक पैर का मार्जिन अंदर की साइड हम सिलाई का छोड़ेंगे। अब गला और योक वाली दोनों पट्टी मैंने कपड़े पे चिपका ली हैं। अब जो योक वाली पट्टी है इसकी वी शेप पे हम सिलाई लगा लेंगे ताकि दूसरी साइड से हमें सिलाई नज़र आए। अब यहाँ पे हम लगाएंगे ये डोरी। डोरी हमने पहले से बना ली थी, तो जहाँ पे हमने सिलाई लगाई थी उसी के ऊपर हम दोनों साइड से ये डोरी अटैच कर लेंगे। अब कुर्ती की उल्टी साइड से हम ये पट्टी लगाएंगे और सीधी साइड को पलटेंगे। जो योक हमने तैयार किया है इसको हम उल्टी साइड पे लगा के सीधी साइड को पलट लेंगे। बीच में जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कटिंग कर लें और नोक पे अच्छे से कट लगा लें। अभी ये हमने लेस ली है योक की पट्टी के दोनों ओर हम इस लेस को अटैच कर लेंगे। दोनों साइड लेस अटैच करने के बाद सीधी साइड हमने पलट लिया। पलटने के बाद ये देखिए इसको अच्छे से हम यहाँ पे प्रेस कर लें। अब हमने ये पतली लेस ली है और जो चौड़ी लेस है इसकी किनारी के ऊपर से हम ऊपर की साइड रखेंगे और सिलाई लगाते जाएंगे।
साथ में हम गले का भी ध्यान रखें कि हमारा गला सी, बिल्कुल सीधा क्रीज लाइन के ऊपर रहना चाहिए। इसके लिए हम पहले से ही कुछ पिन वगैरह इसमें लगा लें ताकि हाँ, गला थोड़ा सा इधर से उधर न हो। और फिनिशिंग के साथ हम ये वाली लेस लगा लेंगे। कुर्ती का योग हमारा तैयार हो चुका है। अब हम ऊपर से गला बनाकर तैयार करेंगे। तो उसके लिए ये हमने पहले से चिपकाई हुई पेस्टिंग पेपर ली है और इसके ऊपर अच्छे से सेट करेंगे। सेट करने के बाद यहाँ पे मैंने पिन लगाकर पिन की सहायता से इसको चिपका लिया है। अब बुकरम की किनारी पर से सिलाई लगाएंगे। एक्स्ट्रा कपड़ा यहाँ पे हम कटिंग कर लेंगे और गले की गोलाई में लगाएंगे छोटे छोटे कट। अब गले के बीच से हम गले को कटिंग कर लेंगे और दोनों साइड पलट लेंगे। पलट लेने के बाद यहाँ पे हम लगाएंगे सिलाई। तो देखिए फ्रेंड्स, इस प्रकार से हम गला बनाकर तैयार कर लें और बिगनर्स भी बड़े ही आसान तरीके से ये वाले स्टेप फॉलो करके अपने घर पे ये वाला गला डिज़ाइन बना सकता है। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और शेयर ज़रूर करें, कमेंट करें। तो बाजू के ऊपर हमने इस तरह से लेस अटैच की है, बीच में अटैच होने वाली ये लेस और किनारे पर से हमने पतली लेस लगा दी। डोरी पे हमने धागे के लटकन बनाकर लगाए हैं। तो इसी प्रकार से आप भी प्लेन कुर्ती या सिंपल कुर्ती को कैसे भी लेस लगा करके डिज़ाइन बना सकते हैं। इस लेस को आप घेरे पे भी अटैच कर सकते हैं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय।